ये भी याद रखे वो कि वो भी चूड़ियाँ पहने हुए नहीं हैं, ये याद रखिए।
कहते हैं कि Pakistan ने chudiyan नहीं पहनी है, अरे भाई पहना देंगे।
उनके पास भी एटम बम है, ये याद रखिएगा। और अफसोस यह है कि वो एटम बम हमारे ऊपर ही गिरेगा।
उन्होंने कहा कि Pakistan की इज्जत करो क्योंकि उसके पास एटम बम है, तो भारत को उससे डर के रहना चाहिए।
तो हमारे एटम बम क्या ये फ्रिज में रखने के लिए हैं क्या?
पर जम्मू एंड कश्मीर के जो एक्स सीएम हैं फारूक अब्दुल्ला साहब, उन्होंने बयान दिया कि Pakistan ने chudiyan नहीं पहन रखी, उनके पास एटम बम है, जिस पर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर narendra modi ने जवाब दिया है कि अगर Pakistan ने chudiyan नहीं पहनी तो हम Pakistan को यानी इंडिया Pakistan ko chudiyan pehna देगा।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों, कुछ दिन पहले हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने बयान दिया था कि पीओके से ही आवाज़ उठेगी कि हमें भारत में मिलना है, जिसके जवाब में फारूक अब्दुल्ला जी ने कहा कि Pakistan ने chudiyan नहीं पहन रखी हैं और उनके पास भी एटम बम है। अब उसके जवाब में पीएम narendra modi जी ने कहा है कि Pakistan ने chudiyan नहीं पहनी हैं तो पहना देंगे। और एटम बम वाले जवाब में योगी जी ने कहा है कि हमारा एटम बम क्या फ्रिज में रखने के लिए है। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं आगे और देखते हैं वीडियो को।
अच्छा, आपको पता है कि पिछले तीन से चार दिन से आज़ाद कश्मीर में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। वहाँ पे मुसलसल जो है हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुजाहिरे हो रहे हैं, उनके कुछ मुतालबात हैं, जिस पर इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि एक दिन आज़ाद कश्मीर में ऐसे हालात पैदा हो जाएंगे कि आज़ाद कश्मीर ख़ुद ब खुद इंडिया के साथ इल्हाक करना चाहेगा। जिस पर जम्मू एंड कश्मीर के जो एक्स सीएम हैं फारूक अब्दुल्ला साहब, उन्होंने बयान दिया कि Pakistan ने chudiyan नहीं पहन रखी, उनके पास एटम बम है, जिस पर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर narendra modi ने जवाब दिया है कि अगर Pakistan ने chudiyan नहीं पहनी तो हम Pakistan को यानी इंडिया Pakistan ko chudiyan pehna देगा। Pakistan के पास आटा नहीं है, गंदम नहीं है, चीनी नहीं है, पेट्रोल नहीं है, अगर उनके पास chudiyan नहीं है तो उन्हें हम chudiyan भी भिजवा देंगे। क्या कहना चाहेंगे आप इंडिया के प्राइम मिनिस्टर narendra modi के इस बयान पर?
अस्सलाम वालेकुम। <clears throat> मैं मोदी साहब को ये छोटी सी बात बताना चाहता हूँ। वो पुराने वक्त चले गए, अब नए नौजवान हैं माशाअल्लाह। ये ना बात सुनने वाले, ये ना बात टलने वाले। आप मोदी को करना जो कर ले। इस कौम में पठान रहते इस Pakistan में, और कश्मीरी हम इनके साथ है, पहले भी इनके साथ है और अब भी इनके साथ है। इंशाअल्लाह मोदी को हम chudiyan पहनाएंगे।
आप क्या कहना चाहेंगे इस सारे मामलात पर?
हम ये कहना चाहते हैं, देखें हर आदमी की अपनी राय होती है और हमें अपना हक मांगने मांगना चाहिए। हुकूमत से हमारे मुतालबे हैं, हम वो हुकूमत ने पूरे करने ही करने। और बात रही मोदी साहब की, मोदी साहब ये ना सोचे कि हम अगर आज Pakistan के ख़िलाफ़ हैं, हम अपना हक मांग रहे हैं, Pakistan के ख़िलाफ़ नहीं है हम। अगर कोई Pakistan पर बात हुई तो उससे पहले हम अपना जान कुर्बान करेंगे और हम करते आए। और मोदी मोदी अपना आप खुद ख़राब करेगा। अगर pakistan या आज़ाद कश्मीर की तरफ वो आंख भी उठाकर देखेगा तो वो उसका अंजाम खुद देख लेगा। हम अपनी जानें कुर्बान कर देंगे अपने वतन की खातिर। उसने ये अपडेट वगैरह, उसने तो पाकिस्तानियों के जज्बे, वो अपने हक़ के लिए अगर इतना लड़ सकते हैं तो वो ये सोचा अगर वो मकबूजा कश्मीर को आज़ाद करवाने के लिए आए तो वो हम क्या कर सकते हैं।
बिल्कुल सही कहा, आज़ाद कश्मीर के लोगों ने जिस तरह अपने हक के लिए गवर्नमेंट के खिलाफ जंग की है उसका नतीजा सामने आ चुका है। आप लोगों के मुतालबात जो हैं वो पूरे कर दिए गए हैं।
जी मुतालबात तो हमारा हक है, हम हुकूमत से अपील भी करते हैं और हम अपना हक लेना भी जानते हैं, लेकिन हमारे ये अक्सर आपने अपडेट वगैरह देखी होगी, न्यूज़ वगैरह पढ़ी होगी कि pakistan के ख़िलाफ़। हम pakistan के ख़िलाफ़ नहीं हैं, हम इस क्रैप जो सिस्टम है हम उसके ख़िलाफ़ हैं। हम pakistan अवाम से
अच्छा, इंडिया में एक आवाज़ बुलंद होती है, इंडिया बार बार ये क्लेम करता है कि आज़ाद कश्मीर इंडिया के साथ इल्हाक करना चाहता है, इसमें कितनी सदाकत है?
नहीं नहीं, हम आज़ाद कश्मीर के इल्हाक इंडिया के साथ बिल्कुल नहीं करना चाहते। आज़ाद कश्मीर का एक ही मुतालबा है, या हमें हमें ख़ुद मुख्तियार रियासत चाहिए। पाकिस्तानियों के साथ भी हम यही कहते हैं कि हमें खुद मुख्तियार रियासत चाहिए, क्योंकि उसकी मेन वजह यह है कि हमारे जो उधर कश्मीरी भाई शहीद हुए हैं, उन्होंने जो जानें कुर्बान की, अगर हम pakistan के साथ अपना इलाज कर देते तो उनकी वो जानें बिल्कुल ज़ाया जाती हैं, कोई मकसद नहीं रहता फिर उनकी जानें कुर्बान करने का।
आपको पता है इंडिया और pakistan के दरमियान एक ही मसला चल रहा है सत्तर सालों से, वो है मसला कश्मीर। मसला कश्मीर को लेकर एक बयान यहाँ से जारी होता है, एक बयान इंडिया से जारी होता है। इंडिया बड़े कॉन्फिडेंस से ये बात कहता है कि एक दिन आज़ाद कश्मीर में इस तरह के हालात पैदा हो जाएंगे कि आज़ाद कश्मीर खुद ब खुद जो है इंडिया के अंदर ज़म हो जाएगा। और जो पिछले दिनों में तीन चार दिनों में आज़ाद कश्मीर के हालात हो गए हैं, उन्हें लग रहा है कि शायद आज़ाद कश्मीर में एक आज़ादी की तहरीक चल रही है और आज़ाद कश्मीर हंसी खुशी इंडिया के साथ मिल जाएगा।
वो जो भी बातें सोच रहे हैं, इनफैक्ट वो दूर से बैठे सोच रहे हैं, उन्हें नहीं पता pakistan की कुव्वत और ताकत का। pakistan की जो आर्मी फोर्सेस हैं वो नंबर वन पर हैं और ये सारे जानते हैं, और ये ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता कि कुछ भी pakistan को, बस बातें तो मैं भी कर सकता हूँ यहाँ बैठकर मोदी के बारे में कुछ भी कह दूँ, लेकिन ये ऐसा नहीं है कि इंसान जो है ना किसी की सिचुएशन को देखने के पहले कुछ बोलता रहे, तो वो फजूल है। ये सारे के सारे जो भी वो पॉइंट्स या नज़रियात अपने बयान कर रहा है, pakistan के ऊपर ऐसा कोई असर नहीं होगा और ना ही इन पॉइंट्स का कोई भी हमारे फोर्सेस के ऊपर भी कोई असर होगा। इंशाल्लाह हम लोगों के पास एक बहुत अच्छा डिफेंस मौजूद है, हमारा हमारे पास एक अच्छी फोर्सेस मौजूद है, तो वो हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते कभी भी कश्मीर।
तो आपको क्या लगता है कि कश्मीर का मसला किस तरह हल होगा? हम तो चाहते थे कि मकबूजा कश्मीर को इंडिया से आज़ाद करवाएं, हमारे तो आज़ाद कश्मीर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। आपने देखा पिछले तीन से चार दिनों में सुर्खियों में सिर्फ आज़ाद कश्मीर ही चल रहा है।
जी जी, आज़ाद कश्मीर का जो मसला है ना, जो वो बेसिक जो रीज़न है, या वहाँ पे वो वो जो आ, पहले तो उन्होंने मैप के ऊपर धोखाबाजी के साथ हमारे कश्मीर को उन्होंने ऑक्यूपाई करने की कोशिश की। अब वो इस तरह के छोटे छोटे पॉइंट्स से डिस्क्राइब करते हुए pakistan की वीकनेसेस को या pakistan को वीक करके दिखाना चाह रहे हैं कि हम pakistan पर कब्जा या कश्मीर पर कब्जा कर लेंगे, तो ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं है। इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि ये हमारे जो भी फोर्सेस हैं वो ये काम कर रही हैं और इंशाल्लाह pakistan के अंदर कश्मीर दोबारा से बिल्कुल अच्छा खुशहाल हो जाएगा, कोई मसला नहीं होगा।
लेकिन अभी देखें ना, एक तरफ pakistan में जो नई हुकूमत बनी है, नून लीग की, शहबाज शरीफ साहब चाह रहे हैं, अब जो कि pakistan के प्राइम मिनिस्टर हैं, कि इंडिया के साथ ट्रेड हो, इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर हो। लेकिन जब इस तरह के बयान इंडिया से आएंगे और जब pakistan के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी ये कहेंगे कि हम जो है इंडिया का, इंडिया के बाप को भी पीछे छोड़ देंगे, तो दोनों मुल्कों के दरमियान हालात कैसे बेहतर हो सकते हैं?
जी, ऐसे बिल्कुल भी बेहतर नहीं हो सकते। डेफिनेटली अगर आपने एक हाथ आगे बढ़ाना है ना तो फिर आपको अपने काफ़ी सारे मामला सेट कर रहे होंगे। यानी अगर तजारत करनी है तो इस तरह के जो ये अभी जो मोदी का ये बयान है, इससे जाहिर होता है कि वो हमारे साथ अच्छे ताल्लुकात रखना ही नहीं चाहते।
और देखिए, मोदी सरकार ने तो ये बयान अभी दिया है, उससे कुछ दिन पहले pakistan के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने ये स्टेटमेंट दी थी कि हम इंडियन इकॉनमी को जल्दी पीछे छोड़ देंगे और इंडिया के इंडिया के बाप को भी पीछे छोड़ देंगे। तो बयानबाजी सिर्फ इंडिया नहीं करता, pakistan की तरफ से भी की जाती है।
वो बेसिकली यूँ होता है ना, आपको पता है कि अगर आपको कोई भी कोई रिएक्ट करना पड़ता है, इस बात पर करना पड़ता है कि आपको कोई बार बार कोई इंट कर रहा हो, तो वो pakistan एक अच्छे ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इंडिया की तरफ से कोई पॉजिटिव चीज़ नज़र नहीं आ रही। तो इससे बस फिर वो pakistan ने भी अपने पॉइंट्स को डिस्क्राइब करने हैं ना, तो इनफैक्ट वो चाह रहा है कि अच्छे ताल्लुकात जनरेट हों, लेकिन इंडिया की तरफ से कोई भी पॉजिटिव रिएक्ट
बिल्कुल ऐसा ही इंडिया बिल्कुल नहीं चाह रहा। इंडिया का साफ साफ जो है वो यही कहना है, उन्होंने कहा है कि जी जब तक pakistan दहशत गर्दों को सपोर्ट करना नहीं छोड़ेगा तब तक इंडिया और pakistan के दरमियान पुरअमन बातचीत नहीं हो सकती।
दोस्तों, पीएम narendra modi जी ने एक और बात कहा है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस वालों के सपने में हमेशा pakistan और pakistan के एटम बम आकर डराता रहता है और ये लोग डरते रहते हैं। तो आप लोगों को कैसी सरकार चाहिए, डरने वाली सरकार चाहिए या मजबूत सरकार चाहिए? तो चलिए, आपने वीडियो पूरा देखा, कमेंट्स करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।